Welcome to electronic study YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक और शिक्षक भर्ती की लाइव क्लास में। और यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं दो सब्जेक्ट्स को लेकर के। जब आप शिक्षक भर्ती की बात करते हो, यूपी टीचर जो आपकी शिक्षक भर्ती है, टीचर जो भी रिक्रूटमेंट है उसको लेकर के 2020-21 में आपकी परीक्षा जो है वो ऐसे में संभावित है, 2021 में ही होगी आप कह सकते हैं। और यहाँ पर आज हम बात करेंगे सूचना तकनीकी, Computer जो आपका सब्जेक्ट है, Computer को आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोलते हो जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है, और जीवन कौशल यानी कि लाइफ स्किल स्किल को लेकर के आपके 15 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। उन 15 में से 12 सवाल आपको सही करने हैं। चलते हैं सवालों पर। यहाँ पर 136 नंबर का क्वेश्चन लिखा हुआ है और अपने आप को ज़रूर आजमाइएगा कि आप कितने हद तक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि कितना कुछ आपने सही किया आउट ऑफ 15 क्वेश्चंस। दो या दो से अधिक व्यक्तियों में किसी संदेश को एक साथ पाकर नासमझी के कारण उत्पन्न वाद विवाद की स्थिति क्या कहलाती है? बड़ा अच्छा सा सवाल लिखा हुआ है कि मान लीजिए कि कोई भी जो इन्फॉर्मेशन है वो नहीं मिल पाई, मैंने आपको भेजा और आपको मिली नहीं, मैंने कहा नहीं आप, मैंने आपको भेजा है और आपने वो चीज़ आप बता नहीं रहे हो, या फिर वो कह रहे हैं कि ये चीज़ मुझे रिसीव नहीं हुई है। वाद विवाद होता है, ये झगड़ा है, तो तो मैं मैं हो गया, या हॉलो इफेक्ट करके बोल देते हो आप इसे, या हेलो करके बोल देते हो। दोस्तों, जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों में किसी संदेश को एक साथ पाकर नासमझी के कारण उत्पन्न विवाद, यहाँ पर एक साथ पाकर के लिखा हुआ है, कोई संदेश है या ना पाकर के जो चीज़ें होती हैं, तो ये हेलो प्रभाव करके या हॉलो प्रभाव, हॉलो इफेक्ट करके आपको देखने को मिलेगा Computer की लैंग्वेज में। लिखा है 137, आजकल देश के सर्वांगीण विकास हेतु सर्वाधिक आवश्यक एवं महत्वपूर्ण चीज़ क्या है? अगर आप चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका देश जो है वो हर एक तरीके से विकास करे, सर्वांगीण मतलब हर एक तरीके से विकास करना, तो इनमें से सबसे बेस्ट जो है ऑप्शन कौन सा होगा जो आपके लिए सही रहेगा? तो ज्ञान है आपका, प्रलेख सूचना या फिर ग्रंथ लिखा हुआ है। ध्यान दीजिए, जब हम बात करते हैं 137 को, आपने अपना आंसर कर लिया होगा अब तक। 137 में जो आपका आंसर आपको देखने को मिलेगा कि जब हम भी हम प्रगति को लेकर के बात करेंगे, information is the main thing. आपकी एक साउथ इंडिया, साउथ इंडियन एक मूवी है, उसमें पूरा इन्फॉर्मेशन के ही बारे में बताया गया है। आप देखिए हर एक जगह इन्फॉर्मेशन ही आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर पढ़ रहे हो इन्फॉर्मेशन के लिए, आप कहीं जा रहे होते हो इन्फॉर्मेशन के लिए, कोई काम कर रहे होते हो वो भी इन्फॉर्मेशन के लिए, तो इन्फॉर्मेशन इज़ एवरीथिंग, ठीक है। यहाँ पर जो आपका करेक्ट इन्फॉर्मेशन है, आ, मतलब जो करेक्ट आंसर है वो है इन्फॉर्मेशन। सूचना किसे कहते हैं, ये इन्फॉर्मेशन आखिर है क्या? अव्यवस्थित आंकड़े यानी कि जो आपके व्यवस्थित नहीं होते हैं, जो अरेंज्ड नहीं होते हैं, आंकड़े को आप डेटा बोल देते हो। क्या कहते हो आप इन्हें? डेटा।
ओके, असंसाधित लिखा हुआ है, संसाधित और प्रस्तावित आंकड़े। सूचना किसे कहते हैं? 138। जो आपके संशोधित आंकड़े होते हैं या संसाधित आप करके इन्हें कह देते हो, जो संशोधित आंकड़े हैं, मतलब कहने का ये है, इंग्लिश में आप जान लीजिए, जो हमारा प्रोसेस्ड इंफॉर्मेशन होता है, संशोधित या संसाधित आप करके जब बोलते हो वो है प्रोसेस्ड डेटा, आप लिख लो, माफ़ी चाहेंगे, प्रोसेस्ड डेटा को ही आप क्या बोलते हो, इंफॉर्मेशन कह देते हो। ये बिल्कुल वैसा ही है कि यहाँ पर ये डेटा था, ये है आपका सीपीयू या कोई भी चीज़, या आप ऐसे बोलो कि एक कम्युनिकेशन चैनल था आपका, और फिर आपको क्या मिला, ये एक इन्फॉर्मेशन के रूप में आपको प्रोसेस हो जाने के बाद देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो प्रोसेस्ड डेटा है इज़ कॉल्ड इंफॉर्मेशन। ठीक है, जैसे ये बिल्कुल वैसा ही है कि आप गन्ना एक तरफ से डालते हो, मशीन के द्वारा पेराई करके फिर आपको गन्ने का रस जो है वो देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, आजकल सूचना क्या मानी जाती है? शक्ति है, संसाधन है, उत्पाद वस्तु है या फिर सभी। ध्यान दीजिएगा, अभी जैसा कि मैंने आपको बताया, आप कहीं भी जाते हो उत्पाद वस्तु इंफॉर्मेशन एक पावर है, इंफॉर्मेशन ये भी आपका एक, जी हाँ, संसाधन, एक रिसोर्स है। जब आप कम्युनिकेट कर रहे होते हो, यानी कि आपका जो करेक्ट आंसर आएगा यहाँ से वो डी आएगा। एक और क्वेश्चन है, सूचना पद का प्रयोग सर्वप्रथम कब हुआ था? इंफॉर्मेशन टर्म, यहाँ पर आप में से चूंकि ये आपका फैक्चुअल क्वेश्चन आपसे पूछ लिया है, ध्यान दीजिएगा 1960 में सबसे पहले इंफॉर्मेशन जो शब्द था वो यूज़ में आया था। ठीक है, ये चीज़ आप बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। मतलब अब जो हमारे क्वेश्चन है आपको पता होना चाहिए कि आपके 5 ही मार्क्स के Computer के सवाल शिक्षक भर्ती में आते हैं, तो हर एक प्रैक्टिस सेट जो मैं करवाऊंगा उसमें आपको 5 सवाल मिलेंगे। आगे चलते हैं जीवन कौशल की तरफ, इससे आपके 10 सवाल आते हैं, तो 10 सवाल आपके जीवन कौशल से हम आपसे पूछेंगे। लिखा है क्वेश्चन में कि कोई गुण या लाभ जो ग्राहक किसी ब्रांड से जोड़ता है उसकी सकारात्मक ढंग से व्याख्या करता है और यह विश्वास करता है कि वह किसी अन्य प्रतिस्पर्धी ब्रांड में उसी सीमा तक ये चीज़ें नहीं पाएंगे, इसे हम क्या कहते हैं? आप समझ रहे हो, जो ग्राहक किसी ब्रांड से जोड़ता है, ये ऐसी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो अब ऐसे में लिखा है कि प्रतिस्पर्धी साम्यता बिंदु, मतलब एक कंपटीशन वाला कोई इक्विलिब्रियम पॉइंट है, संबंधात्मक कोई रिलेशनल इक्विलिब्रियम पॉइंट है, कोई आपका सह संबंधात्मक लिखा है, को रिलेशनल इक्विलिब्रियम कोई पॉइंट है आपका। फिर यहाँ पर आपका ऐसे में बोला है अंतर्बिंदु यानी डिफरेंस। तो वो विश्वास करता है कि वह किसी अन्य प्रतिस्पर्धी ब्रांड में उसी सीमा तक ये चीज़ें नहीं पाएंगे। है एडिडास हुआ आपका, रिबॉक हुआ, कहते हो जूते ये इसके अच्छे हैं उसके अच्छे हैं, तो मैं विश्वास करता हूँ कि नहीं भाई आपका रिबॉक बड़ा अच्छा है एडिडास से, तो वो चीज़ में विश्वास जो मैं कर रहा हूँ, ये पॉइंट हमारा क्या कहलाता है, डिफरेंस पॉइंट आप इसे बोलते हो, ये हमारा अंतर बिंदु कहलाता है। आगे चलते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। लिखा है एक जापानी कंपनी द्वारा मूलतः 1970 के दशक में विकसित जस्ट इन टाइम को प्रारंभ में किस नाम से जाना जाता था?
होंडा मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम, इसुजू आपकी जो गाड़ियाँ आती है, मित्सुबिशी आती है और टोयोटा, बहुत सुने होंगे फॉर्च्यूनर वगैरह के बारे में, क्यों? तो आप चाहे नोवा की बात करो या उसकी दोनों गाड़ियाँ, तो यहाँ पर जो जस्ट इन टाइम को प्रारंभ में किस रूप में जाना जाता था, तो जो आपका जस्ट इन टाइम लिखा हुआ है वो है आपका Toyota manufacturing system. Your correct answer is option number D. एक और सवाल की तरफ चलते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी में ब्लॉकचेन का क्या मतलब है? मदरबोर्ड सुरक्षा उपकरण करके लिखा है इन्होंने। इलेक्ट्रॉनिक लेन देन ब्यौरों की सुरक्षा, इलेक्ट्रॉनिक लेन देन के क्रम रहित चित्र लगाना, कोई सीक्वेंस ना होना या निरंतर हो रहे इलेक्ट्रॉनिक लेन देन को रोकना। यहाँ पर जो ब्लॉकचेन है उसका मतलब ये होता है कि जी हाँ, आपने अपना आंसर किया होगा, वो है आपका इलेक्ट्रॉनिक लेन देन ब्यौरों की सुरक्षा। जो भी आपके क्रेडिट डेबिट चीज़ें हो रही होती हैं इलेक्ट्रॉनिकली, जो ऑनलाइन आप कर रहे होते हो, उनका डिटेल यानी कि उनको सेफ रखना, उनकी सिक्योरिटी के लिए जो एक टर्म निकल करके आता है वो है आपका blockchain. Your correct answer is option number B. आगे चलते हैं, यहाँ पर एक और सवाल है आपके लिए। लिखा है, जब संगठनात्मक आवश्यकताएं जो ऑर्गेनाइजेशनल नीड्स होती हैं, कड़े लागत नियंत्रण, लागत नियंत्रण मतलब जितना आप लागत लगा रहे होते हो, बार बार विस्तृत नियंत्रण रिपोर्ट, संरचित संगठन करके लिखा हुआ है, यानी कि वेल ऑर्गेनाइज्ड कोई आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है आपका, या वेल स्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइजेशन बोलोगे, दायित्वों और कड़े प्रमाणात्मक, प्रमाण मतलब वहाँ पर एक क्वांटिटी को लेकर के, एक तो आपका प्रमाणात्मक अभी समझते हैं इसको, हम आपको समझा देंगे। प्रमाणात्मक लक्ष्य पूरे करने को लेकर के या पूरे करने के आधार पर प्रोत्साहन देने की वकालत करती है, तो उन्हें क्या कहते हैं? आप देखिए क्वेश्चन किस तरीके से आपसे पूछे जा सकते हैं। विभेदन रणनीति, डिफरेंस करने का कोई एक स्ट्रेटजी है वहाँ पे, ध्यान केंद्रण रणनीति है आपका, जो आपका ध्यान केंद्रित कर रही हो। विविधीकरण मतलब विविध प्रकार की चीज़ें। समग्र लागत नेतृत्व, समग्र मतलब ओवरऑल होता है, लागत मतलब जितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है उसकी लीडरशिप का। वन फोर फोर। आपको मैं बता दूं, जब संगठनात्मक आवश्यकताएं, कड़े लागत नियंत्रण, बार बार विस्तृत नियंत्रण रिपोर्ट, ये वो सारी चीज़ें, कड़े लागत प्रमाणात्मक लक्ष्य, जो प्रमाण को लेकर के बात करें आपका, ठीक है, एक स्टैंडर्ड को लेकर के बात करें, प्रोत्साहित देने की जो वकालत करती है, ये पूरा पूरा जो एक डेफिनेशन के तरीके से लिखा हुआ है, ये आपका है समग्र लागत नेतृत्व। तो डी आपका आंसर यहाँ पर जो है देखने को मिलेगा। आगे दिया है इसमें कि पैकेट बंद चाय के व्यवसाय में लगी कोई कंपनी बड़े पैमाने पर क्रय को प्रोत्साहित करने के क्रम में बाजार मध्यवर्तियों के माध्यम से ग्राहकों को विक्रय करने के अतिरिक्त अपने संस्थागत क्रेताओं को विशेष सेवाएं मुहैया उपलब्ध कराती हैं।
तो अपनी विपणन दक्षता यानी कि मार्केटिंग कैपेसिटी या एफिशिएंसी में सुधार करती है। ये उदाहरण किसका है? बहुत अच्छी तरीके से देखिए, कोई पैकेट बंद चाय के व्यवसाय में लगी कोई कंपनी है, ठीक है, और वो बड़े पैमाने पर क्रय को प्रोत्साहित करने में, क्रय मतलब बेचने को लेकर के कि कैसे हम बेचने वाली चीज़ें अपनी बढ़ा सकते हैं, तो इसके क्रम में बाजार मध्यवर्तियों के माध्यम से ग्राहकों को करती क्या है, विशेष सेवा, जैसे आप स्पेशल क्या ऑफर दे देते हो, बिल्कुल वैसे ही मुहैया उपलब्ध कराती हैं और अपनी विवरण दक्षता में सुधार करती हैं कि अपने मार्केटिंग में हम सुधार कैसे करें, ऑफर देते हैं चलो इन्हें, ठीक है, ग्राहकों को। तो ये उदाहरण किसका है, 145। ध्यान दीजिएगा, अपरिवर्तन, स्थिरता रणनीति, फिर लाभ। अपरिवर्तन मतलब परिवर्तन ना होना, तो ये चीज़ तो गलत हो जाएगा ऐसे में, ठीक है। लाभ रणनीति, ये आपका स्टैंडर्ड टर्म है जब आप इकोनॉमिक को लेकर के बात करते हो, जीवन कौशल में लेकर के बात करते हो। सावधानी से रुकने चलने की रणनीति है। दोस्तों ये जो बात कही गई है वो आपकी स्थिरता रणनीति से रिलेट करती है, ध्यान दीजिएगा। स्थिरता रणनीति, अब अपरिवर्तन रणनीति बोलोगे चीज़ें वही हैं। स्थिरता में यहाँ पर पूरी तरीके से कहा गया है कि ये ऑफ़र हमें अब इनको दिया जाना है कि हम अपने प्रोडक्ट को अच्छी तरीके से सेल कर सके, बेच सके। ये स्टैंडर्ड टर्म है जो कि यूज़ में आएगा आपका। आगे चलते हैं, क्वेश्चंस आपके काफ़ी लेवल हाई हैं, आप देख पा रहे होंगे। अपरिचित और नकारात्मक सूचना को निरस्त करने की सम्मति क्या कहलाती है? जी हाँ, अब विपणन अदूरदर्शिता करके बोलते हो, मार्केटिंग जो एक फोर साइटेडनेस होता है, मतलब दूरदर्शिता का उल्टा अदूरदर्शिता, विजन करके है, रणनीतिक है या पर्यावरणीय है। तो अपरिचित और नकारात्मक, 146 में अपरिचित और नकारात्मक सूचना को निरस्त करने की जो सम्मति होती है, जो एक चीज़ होती है उसको हम कहते हैं ना कि एक रणनीति के तहत काम करना, ये आपका रणनीतिक अदूरदर्शिता कहलाता है। वैसे यहाँ पर <laughs> आपका जब आप बात करते हो, अभी लास्ट में हम देख लेंगे कि कितने क्वेश्चंस आप सही कर सकते हैं, तो वो हम चेंज भी कर देंगे आपका जो आपका टारगेट है ट्वेल्व बाई फिफ्टीन का। जब रुग्णता के प्रारंभिक संकेत, तो रुग्णता मतलब बीमार, जैसे रुग्ण इकाइयाँ होती हैं, ठीक है, तो प्रारंभिक संकेतों संकेत पता चले तभी क्रियाशील होकर के सूक्ष्म और लघु उद्यमियों को समय से और पर्याप्त सहायता सक्रिय रूप से देकर उनके लिए पुनर्वास उपाय करने के चरण को क्या बोलते हैं। पहले से ही जैसे लगे कि हाँ ये चीज़ बीमारी है, जैसे आपको लगे कि हाँ ठीक है अब बुखार थोड़ा बहुत आ रहा है आ रहा है तो आप तुरंत डॉक्टर के पास पहुंच के इलाज करवा लीजिए। आप समझ रहे हैं कि नहीं, इंतज़ार मत करिए कि वो बढ़ जाए। तो इस चीज़ को क्या कहते हैं, 147। यहाँ पर सहायक चरण है, बनाए रखने का चरण है, पुनर्प्राप्ति चरण है। तो पुनर्वास की बात की है, इसे हाथ थामने का चरण बोलते हैं इकोनॉमिक्स में। आप समझ रहे हो, हाथ थामना मतलब आप हेल्प करने की बात कर रहे हो, आप उस चीज़ के बारे में सोच रहे हो। आगे चलते हैं।
वह व्यक्ति जो किसी व्यवसाय के संस्थापक हैं, वह व्यक्ति जो किसी व्यवसाय के संस्थापक हैं, जो व्यवसाय योजना को मूर्त रूप दिया करते हैं तथा उस योजना को सफल बनाने का प्रयास करते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? वन फोर एट। यहाँ पर व्यवसाय के संस्थापक व्यवसाय को योजना को मूर्त रूप देते हैं, आप समझ रहे हो। देखो जी, जब आप एक साहसी उद्यमी की बात करते हो, साहसिक जिसे हम एक तरीके से एडवेंचरस टाइप का, ये नहीं बोलेंगे आप, आप एंटरप्रेन्योर बोलते हो इन्हें, ठीक है, एंटरप्रेन्योर करके आप इन्हें बोल देते हो। ये साहसी उद्यमी क्या होते हैं कि एक नए चीज़ को स्थापना को लेकर के बात करते हो कि एक रिस्क लेना, एक नए व्यवसाय को स्थापित करना, मूर्त रूप देना, योजना को सफल बनाने का काम, तो यहाँ पर आपका साहसिक उद्यमी करके जो है वो आपको देखने को मिलेगा। एंटरप्रेन्योर्स होते हैं जो रिस्क लेकर के काम करते हैं। आगे है इसमें निम्नलिखित में से कौन सा आविष्कारक और प्रबंधकों के बीच में अंतर को पाटता है, जो कोई डिस्कवर कर रहे होते हैं और जो मैनेज कर रहे होते हैं। यहाँ पर डिस्कवर करना और मैनेज करना, इस अंतर को पाटने वाले को यहाँ पर हम अंतरा उद्यमी करके बोलते हैं। आप अपने नोट्स बनाते चलिए, वहाँ पर लिखिए कि अगर अंतरा उद्यमी को लेकर के बात आती है, जैसे अंतर इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल कोई आपका पर्सन है, इंडस्ट्री का एक इंट्रा करके बोलते तो इंट्रा का मतलब आपका क्या होता है, जैसे इंटरनेट और इंट्रानेट, तो इंट्रा मतलब अंतरा हो जाएगा आपका। Your correct answer is option number D. आप लिखते चलिए एक एक पॉइंट्स को कि क्या कुछ चीज़ें होती हैं। नीति नैतिक सिद्धांत क्या लिखा है, नीति नैतिक सिद्धांत और मूल्य हैं जो क्या है, 150, ये आपका अंतिम सवाल है आपके लिए। 150 यहाँ पर लिखा है कि विविध विधिक रूप से, मतलब लीगल रूप से जो लागू किए जा रहे हैं, किसी फर्म के व्यवहार का मार्गदर्शन, कर्मचारियों को व्यवहार संबंधी नियम मुहैया कराते हैं या किसी व्यक्ति के कृत्यों को शासित करते हैं। यहाँ पर नीति नैतिक सिद्धांत, नीति का मतलब ही है मॉरल टीचिंग जैसे पढ़ाया जाता है कि आप कैसे बिहेव करते हो किसी के साथ में। तो ग्राहक जो है आ, का दुकानदार के प्रति या दुकानदार का ग्राहक के प्रति क्या कुछ आपका व्यवहार है, वो किसी व्यक्ति के कृत्यों को शासित करते हैं। शासित करते हैं मतलब आप ये समझ लो वो बता रहे होते हैं, ठीक है। अब किसी फर्म के तो आप नैतिक सिद्धांत होंगे नहीं, किसी व्यक्ति के ही होंगे, तो व्यक्ति का आपका जो है वो यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर व्यक्तियों के कृत्यों को शासित करते हैं या उनके बारे में ये बता रहे होते हैं, यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देने की ज़रूरत है। कर्मचारियों में केवल कर्मचारी ही शामिल हो जाएगा, और जब व्यक्ति बोलोगे तो ग्राहक है आपका और जो आपका शॉपकीपर है वो सारे लोग इंक्लूड हो जाएंगे, इसीलिए सी आपका नहीं होगा। तो भाई आपके लिए जो फ़िलहाल के लिए टारगेट है वो मैंने केवल, जी हाँ, वह मैंने केवल आपका इतना ही सही कर दो यार, चलो कितना कर देते हैं, पंद्रह आपके क्वेश्चन थे, बीच में आपने वो भी चीज़ें देखी, तो आप केवल सात सवाल इसमें से अगर आपके सही हो गए हैं तो समझ में आ जाएगा कि काफ़ी कुछ आपने, जी हाँ, काफ़ी कुछ मैंने कम भी कर दिया कि आपने काफ़ी मेहनत की, या फिर अभी आपको कितना कुछ जानने और पढ़ने की ज़रूरत है। शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को बाकी दोस्तों सहपाठियों के साथ में। आपसे हम एक और वीडियो में मिलते हैं जल्दी ही। Thanks for watching.